हेलो फ्रेंड्स, तो चाट तो हम बहुत टाइप की खाते हैं, लेकिन फ्रेंड्स आज जो ये चाट बनी है ये एकदम अलग चाट है। इसे मैंने स्वीट कॉर्न से बनाया है।
हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ Arti और अपने channel delicious recipes by Aarti में मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ।
टेस्टी सी चाट बनाने के लिए सबसे पहले लेंगे एक बोल और उसमें एक कप कॉर्न डाला है। ये स्वीट कॉर्न है। अब इसमें डालेंगे तीन चम्मच कॉर्नफ्लोर। कॉर्नफ्लोर डालने से इसमें जो हमें कोटिंग करनी है बहुत अच्छे से हो जाएगी। अब इसमें डाला है मैंने आधी चम्मच काली मिर्ची पाउडर, आधा चम्मच इसमें चाट मसाला डाला है और स्वाद के अनुसार इसमें काला नमक डाला है। मसाले आप अपनी इच्छा अनुसार इसमें कोई भी डाल सकते हैं। दो चम्मच इसमें मैंने ऑयल डाला है, जिससे कि जो कॉर्नफ्लोर हमने डाला है वो हमारे कॉर्न के ऊपर अच्छे से चिपक जाए। और बस अब इसको हम मिक्स कर लेंगे अच्छे से। अगर ऑयल कम लगता है तो इसमें हम एक से दो चम्मच पानी भी ऐड कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी ये चाट बनती है। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आती है तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। बस अब इसको मिला लेंगे, अच्छे से टॉस कर लेंगे एक बारी। बहुत ज़्यादा कोटिंग हमें इसकी नहीं करनी है, बस ऐसे करना है कि जितने भी कॉर्न हमने लिए उसमें से थोड़े से अच्छे से कोट हो जाए, थोड़े से अगर रह भी जाएँ तो कोई बात नहीं। बस अब लेंगे कढ़ाई में तेल, कोई भी रिफाइंड आप ले सकते हैं, और जो हमने कॉर्न को कोट करके रखा है उसको हम इसमें डीप फ्राई कर लेंगे। फ्रेंड्स, यकीन मानिए इतना टेस्टी चाट आप घर पे झटपट बना सकते हैं कि आप सोच भी नहीं सकते। और कॉर्न भी इजीली मिल जाता है मार्केट में, हर मौसम में मिलता है, हेल्थ के लिए भी अच्छा है। तो जब तक ये अच्छे से ब्राउन ना हो जाए, मतलब कि आपको जैसे देखने से लगे कि हाँ ये अब सिक गया है, उतने तक हमें इसको फ्राई करना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसको अच्छे से फ्राई कर लिया है। जैसे मुझे चाहिए था बिल्कुल ये वैसे ही हुआ है एकदम। इसमें से कुछ दाने अच्छे से कोट हैं, कुछ रह गए हैं, तो कोई बात नहीं, इसका टेस्ट फिर भी बहुत अच्छा आता है। बस लेंगे अब एक बोल, उसमें निकाल लेंगे सारे कॉर्न को जो हमने फ्राई करके रखे हैं। बहुत ही बहुत ही टेस्टी चाट बनता है। तो बस अब इसमें डालेंगे हम बारीक कटा हुआ प्याज। बहुत ज़्यादा प्याज नहीं डालना है, बस एक से दो चम्मच। बारीक कटी हुई हरी मिर्ची अपने स्वाद के अनुसार, थोड़ा सा हरा धनिया और बस थोड़ा सा लेमन जूस, वो भी आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं, कम या ज़्यादा, जैसे भी आप खट्टा खाना पसंद करते हैं। आप चाहें तो इसमें टमाटर और मिक्सचर भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन ये ऐसे ही बहुत अच्छा लगता है।
बस ये चाट बनकर अब तैयार है। आप कभी भी इसको एंजॉय कर सकते हैं शाम के शाम के समय भी। आप जब आपका मन चाहे कुछ चटपटा खाने के लिए तब आप इसको बनाकर झटपट खा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you friends.